Hello दोस्तों, कैसे हो आप? आपका बहुत बहुत स्वागत दिशा यूट्यूब चैनल पर। आज बड़ा बड़ी खुशी का दिन है। तो प्यारे बच्चों, आज आपके लिए एसएससी जीडी कांस्टेबल की वैकेंसी आपके लिए आ चुकी है। चौबीस हज़ार तीन सौ उनहत्तर कुछ वैकेंसी आपके लिए आ गई हैं। उसका NOTFICATION मैंने आपके लिए यहाँ लगा रखा है। और ये वैकेंसी पीछे अभी दिसंबर जनवरी में आने की संभावना थी, लेकिन गवर्नमेंट एसएससी ने इन वैकेंसी को 27 तारीख में अब रिलीज कर दिया आपके लिए। NOTFICATION सामने लगा हुआ है और ये बड़ी बात है। एसएससी जीडी कांस्टेबल एक पैरामिलिट्री फोर्स जिसके अंदर आपका सीआईएसएफ, बीएसएफ, सीआरपीएफ, असम राइफल्स, आईटीबीपी, जितनी भी आपकी पैरामिलिट्री फोर्स हैं सभी के लिए इसमें वैकेंसी है। कुछ वैकेंसी इसमें एसएसएफ के लिए भी हैं, सिक्योरिटी स्पेशल फोर्स के लिए भी हैं। तो प्यारे बच्चों, सामने इसका NOTFICATION लगा हुआ है और जिसकी डेट आपके सामने ऑनलाइन application के लिए फॉर्म आप फिल कर सकते हो सत्ताईस दस, सत्ताईस दस लगा हुआ है। एसएससी का ही अपना NOTFICATION है, गवर्नमेंट का ऑथेंटिक NOTFICATION आपके सामने लगा हुआ है। Date of date for submission of online application सत्ताईस दस दो हजार बाईस। और इस फॉर्म को आप किस डेट तक भर सकते हो? तीस ग्यारह तक। तीस ग्यारह तक आप ये फॉर्म भर सक फिल कर सकते हो आप। तो लास्ट डेट इसमें देखोगे तीस ग्यारह है। तीस ग्यारह तक आपको काफी टाइम मिल रहा है, लेकिन मैं आपसे मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि आप इस फॉर्म को दस या बारह दिन पंद्रह दिन के अंदर भर दें, कि उसके बाद कभी साइट बिजी हो जाती है। तो जीडी कांस्टेबल एक आपके लिए एक, एक ऐसी जॉब आई है, एक ऐसा एक ऐसा पोस्ट, एक ऐसी वैकेंसी आई है जो बहुत दिन से कोई वैकेंसी नहीं आ रही थी। एक आपके सपनों का पूरा करने के लिए जीडी कांस्टेबल जो बच्चे तैयारी कर रहे थे, अग्निवीर में भी थे, फिजिकल में भी फेल हो गए थे, तो उनके लिए एक उम्मीद की किरण जगी है जीडी कांस्टेबल। और ये ये दिशा प्लेटफॉर्म से मैं आपसे बोल रहा हूं, दो हज़ार नौ से कंटिन्यू जीडी कांस्टेबल दो हज़ार नौ दस से जो जीडी का फॉर्म आया, तो पहली वैकेंसी हमने दो हज़ार नौ दस वाली क्लियर कराई। उसके बाद हम कंटिन्यू जीडी कांस्टेबल के बहुत बड़े महारथी भी हैं और दिल्ली एनसीआर में अब तक जितनी भी वैकेंसी आती है किसी भी पोस्ट में किसी भी महकमे में आती है तो नंबर वन सेंटर है आपका दिल्ली एनसीआर के अंदर। कई राज्यों तक हमारे बच्चे लगे हुए हैं। तो आ, अब फिर जीडी कांस्टेबल में हमारा दिल्ली एनसीआर में पूरे कई राज्यों के अंदर इस दिशा का परचम लहराएगा। बिल्कुल आप दिशा प्लेटफॉर्म के साथ जुड़ जाएं। एसएससी जीडी कांस्टेबल का हम आपके लिए स्पेशल स्पेशल यूट्यूब पर फ्री बैच आपके लिए लेकर आ रहे हैं। बिल्कुल आप उसके साथ जुटें। उसके लिए मैं आपके लिए कल वीडियो बनाऊंगा किस तरह से क्या शेड्यूल होगा, कैसे कैसे हम आपको उसमें क्लास देंगे, किस टाइम आपके लिए क्लासेस दी जाएंगी। तो प्यारे बच्चों, यहाँ पर आपके लिए पूरा शेड्यूल इसका लगा हुआ है जीडी का। तो अभी रजत शर्मा, रजत, रजत शर्मा, रजत सर आप आइए, इन बच्चों को शेड्यूल बताइए कि फॉर्म किस डेट में भर सकते हैं, कितनी बच्चे के लिए हाइट चाहिए, हाइट कितनी है, कितना क्वालिफिकेशन चाहिए, सिलेबस में क्या लगा रखा है, पहला सिलेबस क्या था और अब सिलेबस क्या है।
सिलेबस में क्वेश्चन कितने हैं, कौन कौन से टॉपिक इसमें लगा रखे हैं, रजत सर आपको बहुत डिस्क्रिप्शन में, बहुत विस्तार में आपको बताएंगे। बिल्कुल रजत सर के साथ आप जुटे रहें, ये बिल्कुल आपको कंटेंट को अच्छे से क्लियर करेंगे। रजत सर बताएं बच्चों को आप।
नमस्कार दोस्तों, जैसा कि सर ने अभी आपको बताया कि हमारे लिए बहुत खुशखबरी की बात है कि इस बेरोजगारी के दौर में हमारे को सरकार ने इतनी अच्छी वैकेंसियां दी हैं। वैसे तो ये वैकेंसी और ज्यादा मात्रा में आने वाली थी, बहुत ज्यादा वैकेंसी की हमारे को पहले सुन रहे थे, लेकिन ये वैकेंसी आने भी आपकी जनवरी में वाली थी, फिर दिसंबर की बात हुई और ये अब एसएससी मिशन मोड में काम कर रहा है। जैसे कि आपको पता हो कि मोदी जी ने क्या कहा है कि 10 लाख वैकेंसी उनको जल्दी से जल्दी पूरी करनी है, तो आपकी एसएससी भी मिशन मोड में काम कर रही है। और इस मिशन मोड के चलते हुए ही क्या हुआ है कि आपको एसएससी जीडी की वैकेंसी जो दिसंबर में शायद देखने को मिलती है आपको, वो अभी आपको अक्टूबर में ही देखने को मिल गई है। और जैसे ही 27 तारीख को इसका NOTFICATION आया, उसके साथ के साथ ही क्या हुआ, उसके साथ के साथ ही आपका ये फॉर्म भरना भी स्टार्ट हो चुका है एसएससी जीडी का। एसएससी जीडी का आपके फॉर्म भरने की तारीख 27 अक्टूबर से स्टार्ट हो चुकी है और ये जाएगी आपकी 30 नवंबर तक। 30 नवंबर रात्रि 11 बजे तक आप इसके फॉर्म भर सकते हैं। लेकिन जैसा दोस्तों सर ने ही बताया और मैं भी आपको बताना चाहूंगा, आप ज्यादा से ज्यादा जल्दी से जल्दी जाकर इसके फॉर्म भर दें, क्योंकि इसमें एक बहुत बड़ी आप सबके लिए खुशखबरी भी है। खुशखबरी क्या है कि आपके लिए क्या था इसमें, जो आपके लिए खुशखबरी दोस्तों है वो खुशखबरी है एज का। जो आपकी एज लिमिट थी वो भी आपकी यहां पर 3 साल बढ़ा दी गई है, जो कि आपकी पहले यहां पर 23 साल तक वैकेंसी की एज जो मांगी जाती थी आपकी, वो अब एज आपकी बढ़कर दोस्तों वो एज बहुत अच्छी बढ़कर हो गई है। आप देखिए, मैं आपको दिखाना चाहूंगा कि जो आपकी पहले जो एज मांगी जा रही थी वो क्या मांगी जा रही थी और अब क्या मांगी जा रही है। मैं आपको दिखाऊंगा दोस्तों, ये सारी वैकेंसियां हैं आपकी। आपकी एज जो है वो अब 3 साल इसमें बढ़ा दी गई है। क्या अभी दिखाता हूं दोस्तों, यहां पर ये अभी लगा हुआ है आपका जो आपकी वैकेंसी है दोस्तों, ये चौबीस हजार तीन सौ उनहत्तर वैकेंसी। पहले वैकेंसी ज्यादा नहीं, लेकिन ये चौबीस हजार उनहत्तर वैकेंसी, तीन सौ उनहत्तर वैकेंसी अपने आप में बहुत वैकेंसियां होती हैं। आप मेहनत कीजिए, आपको जरूर सफलता मिलेगी। और मैं आज आपको एज दिखाना चाह रहा हूं। एज का फैक्टर दोस्तों ये रहा। एज लिमिट क्या है? एज लिमिट वैसे तो आपकी 18 से 23 साल है, लेकिन, लेकिन कोरोना की वजह से क्या कर दिया इन्होंने, एज को 3 साल लगभग बढ़ा दिया। ये आप सबके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी की बात है कि जो मेरे भाई ओवर एज हो रहे थे वो भी इसको अब आराम से फॉर्म को बढ़िया तरीके से फिलअप कर सकते हैं। और फिलअप करने के बाद क्या होगा, उनकी 23 साल एज नहीं ली जाएगी, उनकी 3 साल की छूट दे दी गई है। छूट इन द सेंस, अब जो आपकी जो एज आपकी यहां पर जो काउंट करी जाती दो, सन 2002 एक 2000 से जो आपकी एज ली जा रही थी, वो अब आपको एज रिलैक्सेशन 3 साल के बाद में अब क्या कर दिया आपको, वो अब 2/1/97 से ली जाएगी। मतलब यदि कोई भाई, यदि कोई भाई जनरल कैटेगरी में है और उसकी एज उसका जन्म उसका जन्म एक जनवरी 2000 एक जनवरी उन्नीस सौ सत्तानवे के बाद, मतलब 2 जनवरी उन्नीस सौ सत्तानवे को भी हुआ है, तो वो भी भाई इस SSC GD के फॉर्म को भर सकता है और अपने सपनों को साकार कर सकता है। और तीन साल फिर ओबीसी का रिलैक्सेशन मिलेगा, मतलब ओबीसी वाले क्या कर सकते हैं, ओबीसी के लिए ये हो जाएगी 1994 और उसके बाद पांच साल एससी के लिए कैंडिडेट्स के लिए हो जाएगी। इसका मतलब 1992 वाले जो एससी कैंडिडेट हैं वो भी इस फॉर्म को भर सकते हैं। दोस्तों पैरामिलिट्री की बहुत अच्छी वैकेंसी होती है, ये वैकेंसी बहुत अच्छी होती है। और ये आपको एज रिलैक्सेशन जो दिया गया है आपके लिए किसके लिए दिया गया है, जो आप रोज धरना देते थे कि भाई कोरोना के चक्कर में हमारी जीवन खराब हो गया, इसके लिए हमें वैकेंसी बढ़ाओ, वैकेंसी नहीं आई, तो तीन साल का एसएससी ने रिलैक्सेशन दिया है। और ये एज कब से काउंट होगी, एक जनवरी सन 2023 से एज काउंट होगी। इसलिए आपको कहा कहा गया है कि जो भी भाई दो जनवरी सन उन्नीस सौ सत्तानवे को पैदा हुए हैं या उसके बाद पैदा हुए हैं, जिनकी डेट ऑफ बर्थ इसके बाद की है, वो सभी इस फॉर्म को भर सकते हैं जनरल कैटेगरी वाले। और तीन साल की छूट ओबीसी के लिए होती है और पांच साल की एससी एसटी कैंडिडेट के लिए आपको पता ही है होती छूट है। तो ये वाले कैंडिडेट भी इस फॉर्म को भर सकते हैं क्योंकि गवर्नमेंट ने आपको क्या करा है, एज में छूट दी है। और दोस्तों मैं आपको वैकेंसीज दिखाना चाहूंगा, वैकेंसी कितनी अच्छी वैकेंसी है। ये दोनों मेल और फीमेल दोनों कैंडिडेट के लिए वैकेंसी है। और आपके लिए क्या है, बीएसएफ में दस हजार चार सौ सत्तानवे वैकेंसी, सीआईएसएफ में सौ वैकेंसी दोस्तों। उसके बाद में आपकी सीआरपीएफ में आठ हजार नौ सौ ग्यारह वैकेंसी, एसएसबी में इतनी, एसएसएफ में भी एक सौ तीन वैकेंसी, और एक नई वैकेंसी और जुड़ी है जो कि नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो में है। नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो मतलब जो आप देखते हो ना कि जो नशे वशे लोग करते हैं उनके पकड़ने के लिए जो पुलिस होती है वो नारकोटिक्स पुलिस होती है। जैसे आपने फोर्स पिक्चर में फोर्स पिक्चर में आपने फोर्स मूवी में किसको देखा था, जॉन अब्राहिम को देखा था, वही नारकोटिक्स वाले भी आप बन सकते हैं। किसकी बदौलत, इस SSC GD की बदौलत। और इसकी वैकेंसी दोस्तों एनसी एनसीबी की वैकेंसी क्या है, एसएसएफ से भी ज्यादा है। एसएसएफ जो आपकी सिक्योरिटी फोर्स होती है उसकी केवल आपकी एक सौ तीन वैकेंसी है, जबकि इस एनसीबी की एक सौ चौसठ वैकेंसी, मतलब बहुत अच्छी अच्छी वैकेंसी भी आपको यहां पर देखने के लिए मिलेगी। आपको क्या करना है, सबसे पहला स्टेप जल्दी से जल्दी इस फॉर्म को भरना है और फॉर्म फिलअप करने के बाद क्या करना है, तैयारी में दिशा परिवार के साथ जुट जाना है। अभी आज ही एक भैया आए, आए थे जिन जो कि सीआईएसएफ मध्य प्रदेश में जॉब कर रहे हैं, वो उन भी अपना अब हाल बता के गए कि उन्होंने कैसे दिशा परिवार के साथ तैयारी करी और कैसे वो सेलेक्ट हुए। दो हज़ार इक्कीस में उनकी ज्वाइनिंग हुई, वो भी अपना इंटरव्यू देख गए। आपको जल्दी हमारे चैनल पर उनका इंटरव्यू देखने के लिए मिलेगा दोस्तों। लेकिन दोस्तों यहां पर एक बात हो गई है, बात क्या हुई है, एक खुशखबरी तो आपकी यह है कि इसमें आपकी एज तीन साल बढ़ा दी गई है। दूसरी बात क्या है, आपके जो क्वेश्चन पहले आते थे सौ क्वेश्चन, वो क्वेश्चन अब घट के अस्सी हो गए हैं और जो टाइम आपको डेढ़ घंटे का मिलता था वो अब केवल साठ मिनट का हो गया है। देखिए उसका भी मैं आपको पैटर्न दिखा देता हूं क्या हिसाब किताब हुआ उसका।
देखिए दोस्तों ये हुआ है, अब हमारे क्या हुआ है, ये आपका सबके सामने है कि आपका जो सिलेबस है वो तो सेम है कि आपकी क्या है, ये रीजनिंग है, ये जी के जीएस है, ये एलिमेंट्री मैथ्स, एलिमेंट्री मैथ मतलब कोई एडवांस का पोर्शन नहीं आएगा, जो नॉर्मल अर्थमेटिक पोर्शन है वही आएगा। अर्थमेटिक में क्या आता है आपका प्रॉफिट लॉस और ये सब चीजें जो आती हैं वो आएंगी। आपका जो मेंसुरेशन वाला पार्ट होता है, क्षेत्रमिति वाला पार्ट होता है, उसके क्वेश्चन भी आपको यहां पर देखने के लिए मिल सकते हैं, क्योंकि वो भी एलिमेंट्री मैथ में ही आते हैं। बाकी ट्रिग्नोमेट्री एडवांस वाला आपको कोई पार्ट, ज्योमेट्री पार्ट देखने को नहीं मिलेगा। ये आपका एलिमेंट्री मैथ का मतलब होता है। और इंग्लिश या हिंदी जो भी आप चॉइस लें, यदि आप इंग्लिश भरना चाहते हैं तो इंग्लिश के 20 क्वेश्चन, 25 नहीं या 20 क्वेश्चन देखने के लिए मिलेंगे। क्वेश्चनों की संख्या घटा दी गई है और उनका समय भी घटा दिया गया है। अब क्वेश्चन पहले आपको क्या मिलते थे, आपको 100 क्वेश्चन देखने के लिए मिलते थे, अब वहीं पर क्वेश्चन 80 हो गए। 20 क्वेश्चन, 20 क्वेश्चन, 20 क्वेश्चन, 20 क्वेश्चन, और उन हर प्रत्येक क्वेश्चन यहां पर 2 मार्क्स का है, तो इसलिए हर एक आपका जो रीजनिंग है वो 40 नंबर की हो गई, आपकी जीके भी 40 नंबर की हो गई, मैथ भी 40 नंबर का, या हिंदी या इंग्लिश जो भी आप लेते हैं, मोस्टली आप हिंदी लेते हैं तो हिंदी भी आपकी 40 नंबर की ही हो गई। और समय यहां पर आपका घटाकर क्या कर दिया है, 60 मिनट कर दिया है। तो दोस्तों ये आपका समय वो आ चुका है कि आपको मेहनत की और प्रैक्टिस की बहुत अच्छी जरूरत है, और मेहनत और प्रैक्टिस के लिए दिशा आपके साथ हर समय खड़ा है। अब ऑनलाइन क्षेत्र में भी आ चुका है, ऑफलाइन में अपना जलवा दिखाकर आप यकीन नहीं मानेंगे, दिशा अब तक हजारियों सिलेक्शन SSC GD में दे चुका है। आपको इसे हजारियों सिलेक्शन का फायदा उठाना है, इस एक्सपीरियंस का फायदा उठाना है, दुनिया के बहकावे बरगलाने में नहीं आना है, आपको क्वालिटी पर ध्यान देना है। और दिशा अपने आप में एक नाम है, क्षेत्र में नाम है, आसपास के एरिया में नाम है, और आपको इसका फायदा उठाना है। अपने उसी, अपने उसी फैकल्टी से पढ़ना है, उसी टीचर से पढ़ना है, उन्हीं वीरेंद्र सर से पढ़ना है, उन्हीं महकार सर से पढ़ना है जिनसे आज तक पढ़ के हुए हजारों बच्चे सिलेक्शन ले चुके हैं। यहां पर कोई झूठे इंटरव्यू नहीं होते कि लोग आए और अपने आप फंक्शन किया और बुला लिए। यहां पर कोई झूठे इंटरव्यू नहीं होते दोस्तों, यहां पर सब बात सच्चाई दिखाई जाती है और सच्चाई ही आपको बता रहे हैं कि दिशा ने सिलेक्शन दिए हैं, और आप दिशा के साथ जुड़िए और सिलेक्शन लीजिए। आपको इतनी बढ़िया तैयारी कराई जाएगी यहां पर, आप जब तैयारी करेंगे आपको वो बात देखने को मिलेगी। तो दोस्तों इसमें नेगेटिव मार्किंग भी है, और नेगेटिव मार्किंग एक चौथाई की है, तो 2 नंबर का एक चौथाई क्या होता है, 0.5 नंबर, मतलब आधा नंबर। यदि आप कोई भी क्वेश्चन गलत कर देते हो तो आपका उस पर कितना कट जाएगा, 2.5 नंबर कट जाएगा आपका। 2.5 नंबर आप उस क्वेश्चन पर कटवा बैठेंगे। क्यों? क्योंकि 2 नंबर का तो आप क्वेश्चन कटवाया और आधा नंबर आपने नेगेटिव मार्किंग का भी कटवा लेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना है, एग्जाम फॉर्म फिल करना है। क्यों एग्जाम फॉर्म फिल करना है? क्योंकि सबसे पहली जो कड़ी होती है हमारी किसी भी पेपर को पास करने की, एग्जाम फॉर्म फिल करना होती है। और एग्जाम फॉर्म की फीस है यहां पर सौ रुपए। सौ रुपए में आपको एग्जाम फीस आपको जमा करके इस फॉर्म को भर पाएंगे। मैं कहना चाहूंगा कि जल्दी से जल्दी इस एग्जाम फॉर्म को भरें, जिससे कि आप पहली स्टेप को पार करके अपनी तैयारी पर लग जाएं और इस दिशा परिवार को ज्वाइन करें। आपको हम कल बताएंगे किस तरीके से आपको तैयारी करनी है और कैसे सभी बच्चे जो अब तक दिशा परिवार से लग चुके हो किस तरीके से तैयारी करी, कैसे पढ़े और कैसे वो अब अपनी नौकरी कर रहे हैं। इस बेरोजगारी के दौर में नौकरी सबसे बड़ा साधन है, आपका सहारा है, आपके परिवार का सहारा है। आपकी तीन पीढ़ी सुधर जाएंगी यदि आपकी एक सरकारी नौकरी लग जाती है। तो मैं तो बस आपसे यही चाहूंगा, आप इस के लिए फॉर्म भरिए और दिशा परिवार से जुड़िए। थैंक यू दोस्तों, जय हिंद, जय भारत दोस्तों।